हेलो दोस्तों, मेरा नाम Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बहुत सारे छात्रों के सवाल आ रहे हैं UPTET 2020 को लेकर, Aided Junior High School शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर और नए प्राथमिक शिक्षक भर्ती से संबंधित। दोस्तों, आपको जो भी जानकारी यहाँ पर मिलेगी बिल्कुल ऑथेंटिक मिलेगी, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको एक एक जानकारी मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। 22 जुलाई को दोस्तों होने जा रहा है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग बेसिक शिक्षा विभाग में, और 22 जुलाई को बहुत सारे लंबित मामलों पर फैसला लिया जाएगा, जिसमें शिक्षा मित्रों के समायोजन पर भी चर्चा होगी और यहां पर इनकी कार्रवाई भी गतिमान है, जो कि लेटेस्ट अपडेट यहां पर दिया गया है। तो 22 जुलाई को होने जा रही है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग और इस मीटिंग में यूपी टेट पर भी फैसला होने वाला है। यूपी टेट का नया प्रस्ताव नीति के नए सचिव साहब द्वारा भेज दिया गया है 12 जुलाई को ही। अब जैसे ही शासन की तरफ से मंजूरी मिलती है नोटिफिकेशन निकाल दिया जाएगा और 22 जुलाई को इस पर भी अंतिम फैसला होने वाला है। तो यूपी टेट का इंतज़ार आपका जल्द ही समाप्त होगा, तैयारी आप लोग करते रहिएगा। बात करें Aided Junior High School शिक्षक भर्ती परीक्षा की, तो एडेड को लेकर कोई भी जानकारी पीएनपी के द्वारा नहीं दी जा रही है, लेकिन दोस्तों 22 जुलाई को इस पर भी चर्चा होगी और जैसे ही ये मीटिंग होगी आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दिया जाएगा। एडेड जूनियर वाली परीक्षा दोस्तों कराया जाएगा जल्दी ही, ये आप तय मानकर चलिए, क्योंकि हाईकोर्ट का प्रेशर है, इस भर्ती को जल्द से जल्द कराना है। आप लोगों ने देखा होगा कि टीजीटी पीजीटी की भर्ती परीक्षा कितनी जल्दी हो रही है, अगस्त में एग्जाम हो जाएगा और इकतीस अक्टूबर के पहले पहले रिजल्ट वगैरह पूरी भर्ती को कंप्लीट किया जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का प्रेशर है। इसी तरह से एडेड जूनियर को लेकर भी हाईकोर्ट का प्रेशर है। कुछ मामले एडेड को लेकर चल रहे हैं हाईकोर्ट में, जिसकी वजह से एग्जाम में डिले हो रहा है, लेकिन परीक्षा आपकी जल्द ही कराई जाएगी, आप ये तय मानकर चलिए, क्योंकि प्राथमिक भर्ती का कुछ अता पता नहीं है। सरकार बिल्कुल भी जानकारी नहीं दे रही है कि प्राथमिक वो भर्ती निकालेंगे कि नहीं निकालेंगे। तो कम से कम ये सरकार एडेड वाली भर्ती कराकर ये तो दिखाएंगे कि हमने प्राथमिक में इतने पदों पर भर्ती करा ली, जूनियर में भी भर्ती करा ली, टीजीटी पीजीटी में हो ही रहा है, तो ये एडेड वाली भर्ती जरूर कराएंगे। और यहाँ पर पदों की संख्या भी कम है, तो ये बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि इनकी फजीहत हो इस भर्ती को लेकर। तो आप लोग तैयारी करते रहिएगा दोस्तों, क्योंकि पद काफ़ी कम हैं, लगभग अठारह सौ ही कुल पद हैं और आवेदक साढ़े तीन लाख हैं। तो परीक्षा आपकी सितंबर से अक्टूबर तक कराई जाएगी। थोड़ा सा एग्जाम में डिले होगा क्योंकि अभी तक फैसला नहीं हुआ है, और बाईस जुलाई को आपको इसके बारे में लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। बात करें प्राथमिक शिक्षक भर्ती की दोस्तों, तो छात्र लगातार संघर्ष कर रहे हैं। बहुत धरना छात्रों ने किया, ट्विटर पर अभियान किया, नेताओं से मिले, अधिकारियों से मिले और अब छात्र प्रियंका गांधी से मिले उनके आवास पर आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों। तो छात्रों की कोशिश लगातार जारी है। ये हैं प्रियंका गांधी और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष भी यहाँ पर हैं। तो छात्रों की कोशिश लगातार जारी है, जहाँ से भी इनको मौका मिल रहा है ये अपनी मांग को उठा रहे हैं और सरकार पर प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो छात्रों की मुलाकात हो गई है प्रियंका गांधी जी से और काफ़ी अच्छा मुलाकात रहा। प्रियंका गांधी जी ने छात्रों को बड़े ही अच्छे तरीके से सुना। छात्रों ने अपनी पूरी परेशानी बताई कि हम लोग इतने साल से टेट सी टेट करके पास हैं, भर्ती नहीं आ रही है, सरकार ने हमसे बहुत सारे वादे किए थे।
छात्रों ने ज्ञापन भी दिया श्रीमती प्रियंका गांधी जो कि महासचिव हैं कांग्रेस पार्टी उत्तर प्रदेश की, और छात्रों ने भी बताया कि सरकार ने कोर्ट में कहा था, सुप्रीम कोर्ट में, कि उनके पास इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं, अड़सठ हज़ार पाँच सौ की बाईस हज़ार सीटें खाली हैं। हर साल दस से बारह हज़ार शिक्षक रिटायर होते हैं। आराम से सरकार चाहे तो एक लाख पदों पर भर्ती दे सकती है। इसी वजह से हम लोग भी लगभग एक लाख पदों पर ही भर्ती की मांग कर रहे हैं। आरटीआई में यह खुलासा हुआ है कि उत्तर प्रदेश में लाखों लाखों पद खाली हैं, डेढ़ लाख पद, कहीं दो लाख पद। और भारत सरकार के शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने कहा था कि दो लाख से अधिक पद खाली हैं उत्तर प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों में, तो पदों की बिल्कुल भी कमी नहीं है, बस सरकार को एक साफ नीयत दिखाने की ज़रूरत है, मंशा होनी चाहिए, आराम से एक लाख पदों पर भर्ती निकाली जा सकती है। इन सब चीज़ों को छात्रों ने प्रियंका गांधी जी को बताया और मांग की कि आप इस मुद्दे को उठाइए। छात्रों को जहां से भी मौका मिल रहा है वो अपनी मांग को ज़रूर उछाल रहे हैं। आर भारत पूरी तरह से छात्रों के सपोर्ट में है और आप तो इन्हें पहचानते ही हैं। तो कोशिश पूरी पूरी की जा रही है कि किसी तरीके से यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी हो, एड जूनियर की परीक्षा हो और प्राथमिक में नई भर्ती निकाली जाए। चूँकि अगले साल के शुरुआत में ही विधानसभा के चुनाव हैं, ये काफ़ी अच्छा मौका है छात्रों का सरकार के ऊपर प्रेशर बनाने का। लेकिन फ़िलहाल सरकार के ऊपर प्रेशर बनता दिख नहीं रहा है। ये लोग अभी तक कहीं से भी ये आश्वासन नहीं दे रहे हैं कि भर्ती को ये प्राथमिक में निकालने वाले हैं। इतना बड़ा धरना हुआ, इतना हु हल्ला हुआ, लेकिन बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने छात्रों से एक बार भी बात नहीं की, एक बार भी उन्होंने कोई आश्वासन नहीं दिया। तो अब छात्र विपक्ष पार्टियों से भी मिल रहे हैं और प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आगे जैसे ही कोई अपडेट, कोई सूचना होगी, आपको जानकारी दे दी जाएगी। फिलहाल यूपी टेट वाले लग जाएं अपनी तैयारी में, क्योंकि यूपी टेट जल्द होगा और एडेड वाली परीक्षा भी कराई जाएगी, ये हंड्रेड परसेंट तय है। प्राथमिक की भर्ती को लेकर अभी तक कुछ भी क्लियर नहीं है, तो जो है मैंने आपको क्लियरली यहाँ पर बता दिया। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thanks for watching.